ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशीफल यह राशीफले साथ सितंबर 2023 गुरुवार का दिन है भादरबद महा के कृष्ण बख्ष की अश्टमी ती थी है इस दिन स्री कृष्ण जन्मास्टमी का महापर्व रहेगा तो आपको और आपके पूरे परिवार को जन्मास्टमी महापर्व की बहुत बहुत शुप का नए एवम बढ़ाईया भगवान स्री कृष्ण कनहिया का भरपूर आशिर्वाद आप सभी के जीवन पर नरन्तर बना रहे आप सभी सुखी रहें स्वस्त्र रहें व्यस्त रहें और मस्त रहें नरंतर उन्नती तो था प्रगती को प्राप्त करते रहें व्रशब रासी में चंद्रमा रहेंगे रोहिनी नामक नक्षत्र इस दिन रहेगा और दिशासूल की अगर हम बात करें तो दक्षिन दिसा में रहेंगे इसलिए दक्षिन दिसा की यात्रा करना नुकस राहुकाल रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जा शुक्र ग्रह करक राशी में शनिदेव कुम्ब राशी में राहुग्र मेस राशी में तथा केतु ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश व्रशब करक कन्या व्रश्चिक मकर एवं मीन ये सात राशियां सबसेदिक से भी इनको लाब मिलेगा जो काम कई दिनों से ये नहीं कर पा रहे थे या रुकावट आ रही है उसमें भी तेजी आने का योग बन रहा है तो कुल मिला करके इन साथ राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा अब हम आपको मेज से ले करके मीन सभी बारा राशी की फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंति तक जरूर देखिएगा और देखने के पश्चाथ अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा सूर्योदय सुबह 6 बच के 8 मिनिट पर होगा तथा सूर्यास्त शाम को 6 बच के 29 मिनिट पर होगा चंद्रोदय 11 बच के 46 मिनिट में होगा और चंद्रमा का अस्त अगली सुबह 1 बच के 33 मिनिट पर हो जाएगा इस प्रकार यदि हम शुब मुर्थ की बात करने तो सुबह छे बजे से लेकर के साड़े साथ बजे तक शुब का चोग्डिया होगा तथा सुबह साड़े दस बजे से लेकर के दो पार तीन बजे तक लाब और अमरत का चोग्डिया होगा और उसके बाद शाम को साड़े चार से च्छे बजे तक शुब का चोगडिया होगा तथा रात में 6 बजे से 9 बजे तक अमरत और 4 का चोगडिया रहेगा इस दोरान आप कोई भी शुब काम करेंगे, मांगलिक कारी करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइडे का संयोग बन सकता है अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का दैनिक राशी पल बताएंगे आप सभी से नुरोध है कि हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंत तक देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की आप सब की मदद करेंगे भावख हो सकते हैं आनंद मनोरंजन के कुछ आउसर भी आपको प्राप्त होंगे अपना व्यवहार लचिला रखे अपना पसंदिना काम निप्टाने की आप योजना बना सकते हैं दूसरों की मदद से किसी काम से जुणना आपके लिए फाइदे मन होगा संतोज जनक रहेगा किसी कागच पर हस्ताक्षर करने के पहले उसे अच्छी प्रकार से पढ़ ले बिगडे काम सुधारने में किसी की मदद करेंगे काम धंडे नोकरी और परिवार के लिहाज से दिन थोड़ा ठीक रहेगा काम में मन लगेगा उत्साहभी आपका बढ़ेगा उपाई के रूप में भोजन के बाद सुफ या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जोकी 5 होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की परिवार का कोई भी यदि तनाव चल रहा है तो वो समाप्त हो जाएगा दिन की शुरवात अच्छे कारियों से होगी अचानक सब कुछ अच्छा हो जाएगा जीवन साथी के साथ आपकी खूब निभेगी और पारिवारी जीवन सुखद रहेगा तन मन और माहुल में कुछ दिनों से चली आरे सुस्ती भी समाप्त होगी ओफिस कारिक्षेतर में कोई इस्थिती आपकी रुटिन लाइब को बदल सकती है सामाजिक तोर पर आप काफी सक्री रहेंगे लोगों से मुलाकात और प्रसनता होगी आपकी मदद या प्रेड़ना से कुछ लोगों को सफलता मिलेगी जो काम आपको दिया गया है आप उस पर बारी की से ध्यान देंगे आर्थिक मामलों के लिए दिन अच्छा है अधूरे काम समय पर निपट जाएंगे जीवन के प्रती नजरिया आपका बदला हो रहेगा कोई प्रेम प्रसंग या नया काम आपका शुरू हो सकता है उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में यदि आप आटे का दान करेंगे तो आपका देंट शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जोकी तीन होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की कन्फ्यूजन और गलत फेमी की स्तिति से आप बाहर निकल सकते हैं कुछ नया करने का उसर मिलेगा सफल होने के कई तरीके आपके दिमाग में आजा सकते हैं आपके चिंतन की दिशा सकारत्मक रहेगी आज आप पुरी तरह व्याभारिक और संतुलित रहने की कोशिश करेंगे इसका असर आपके नजदी की लोगों पर पड़ेगा व्याभारिक जवाबदारी और प्रतीस परदा में जल्द बाजी से नुकसान हो सकता है उपाई के रूप में यदि आप कोई भी लाल रंग का फल देवी जी के मंदिर में चड़ाएंगे तो आप का दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो की नौ होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आप अपने मन की बाते किसी को पता नहीं चलने देंगे राज की बात उजागर नहीं करेंगे पैसो से जुड़ी खुश खबरी आपको मिल सकती है या किसी मामले में कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है धैरे रखे अपनी बात और बाचीत के तरीकों पर नियंतरन रखे इससे आपको ही फाइदा होगा जो भी बोले सोच समझ करके बोले अपनी इच्छा से आप किसी की मदद कर सकते हैं आपकी योजनाएं पूरी होगी और उससे आपको फाइदा भी होगा आज आप किसी बात पर नर्वस हो सकते हैं आपके मन में खुद को लेकर के फालतु का डर या संसय उत्पन हो सकता है चुट-पुट समस्याईं जरूर है लेकिन आप उसका समाधान भी निकाल लेंगे उपाई के रूप में यदि आप मा दुरगा के मंदिर में कोई भी पुश्प चड़ाएंगे लाल फूल या पीला इसाबित होगा और आपका भागिशालियन के जो की एक होगा अब हम बात करते हैं सिंगरासी की जो भी काम सामने आये उसे निप्ताते चले आये दूसरों से बैधड़क मदद मांग ले आप अपनी ख्रमता दिखाने का मोका न चुके अपनी रचनात्मक्त योगिताओं के अलग रहेंगे कोई दोस्त आपको परशानी के वक्त मदद कर सकता है परिवार प्रेमी और संतान को लेकर आपको ज़्यादा ही भावख हो सकते हैं प्रेमी या जीवन साथी को समय देंगे धर इसे खुद पर कंट्रोल करेंगे सफलता आपको मिलेगी अचानक कोई रुका अब हम बात करते हैं कन्या राशी की दूसरों के साथ तालमेल बना कर आप चलेंगे जिससे नोकरी में आपको फायदा होगा आप थोड़ा स्वतंत्र और खुद को तैनाव मुक्त महसूस करेंगे अफिस का कोई विवाद निप्टाने की कोशिश आप कर सकते हैं करिक्षि कोई भी फैसला करने के पहले परिवार के सदस्यों के साथ सलह मश्वरा अवस्य करें आपके विचारों में मजबूती आएगी अपने मन की हर बात कहने के प्रति आप उच्छुक रहेंगे आज आपको धीमी और साब बात करना अच्छा रहेगा उपाई के रूप में हनु इसले में एक आपको संदेश प्राप्त भी होगा और आपका सम्मान बढ़ेगा और कोई ऐसी जुम्मेदारी आपको दी जा सकती है जिसे सिर्फ आप ही कर सकते हैं किसी विवाद को सुलजाने में आपकी दक्षर्टा का प्रयोग किया जाएगा आपको कई लोगों और कई तरह के मामलों का सामना करना पड़ेगा खुद पर नियंतरन रखेंगे तो आगे आप बढ़ जाएंगे पैसो का कोई मामला यदी चल रहा है तो वहाँ सुलज जाएगा जो आज आप बात करेंगे उसमें किसी भी प्रकार का कोई संकोच न करे अपनी सेहत पर ध्यान दे ह हर जरूरी बात अपने पार्टनर से आप शेयर करें टेंशन आपकी समापत हो जाएगी नए नए आइडियास आपको मिल सकते हैं किसी काम की जित करेंगे तो काम बिगड़ सकता है इच्छा न होते हुए भी थोड़ा बहुत आपको खर्च करना पड़ेगा लोगों की सला भगवान विष्णुजी के मंदिर में यदि आप पीला फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जो की चार होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आपका स्वभाव हस्मुक रहेगा और आप कई समस्याओं को सम कुछ रखा है वो हो जाएगा मानशिक शांती रहेगी महनत कम है परिनाम आपका दिल खुश कर देगा व्यापार अच्छा चलेगा जीवन सांती की सेहत पर आपको ध्यान देना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भोजन के बाद गुड़ खाएंगे तो आपका दि मिशालियंक जो किछे होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की दूर इस्थान से केरियर संबद्दित समाचार आपको मिलेगा जो आपको खुश कर देगा सांत काम करने वाले लोग आपके लिए लकी साबित होंगे कुछ ऐसे लोगों से आपकी बातचीत होगी जो आपके काध्यान पैसों के हिसाब किताब पर बना रहेगा निवेस के अउसर मिलेंगे आपसी विचार विमर्स और सहयोग से आपको प्रसनेता प्राप्त होगी और उपाई के रूप में यदि आप कच्चा दूर शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शु मिल पाएगा अब बहुत से काम निप्टाना चाहेंगे मानसिक सुस्ती भी आपकी समाप्त होगी आपको कोई ऐसा काम या नोकरी मिल सकती है जो मानसिक तोर पर आपको व्यस्त रखेगी दिन आपके लिए अच्छा है परिवार या प्रेमी जनों के साथ कोई अन्बन हो सक कर किये गये कामों से आपको भरपूर फाइदा होगा उपाई के रूप में गाय को यदि आप रूटी खिलाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जो कितीन होगा अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की कोई राज की बात आपको पता चल सकती है और आपके मन में अचानक कोई ऐसे विचार उत्पन होंगे जो आपको फाइदा देंगे अपने मन की बात पर भरोसा रखे सकारत्मक सोच रखे आज पूरी व्यभारिक्ता और समझदारी से अपना काम करे अपनी वानी और हाव भाव पर नियंतरन रखे उदार और संतुलित रहे तनाओ के मोकों को हासी मजाक में टाल दे समय दो-चार दिन में ठीक हो जाएगा उधार पैसा आप चुका सकते हैं और बड़े तथा खास लोगों से आपकी मुलाकात होगी उपाई के रूप में एक नारियल यदि आप भगवान हनुमान जी के मंदिर मे चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशालियंक जो की पांच होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की कोई खास बात आपको पता चल जाएगी व्यावसा या नोकरी के कुछ कामों में आप भागिशाली साबित होगे कुछ दोस्तों और परिचेतों से आप चर्चा करेंगे आगे चल करके आपको ही फायदा होगा कुछ महत्वपूर्ण लोगों से आपकी महत्वपूर्ण चर्चा होगी मुलाकात होगी उनसे आपको फायदा होगा कोई काम आपने पिछले दिनों सुरू किया है उसके भी अच्छे परिणाम आपको देखने को मिलेंगे उपाई के रूप में तामबे के लोटे से भगवान शंकर जी को जल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक जोकी नौ होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उप आनवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद